नमस्कार, मैं हूं प्रिया। आज है 15 जून। चले जानते हैं बिहार की 25 बड़ी खबरों को। बिहार में कोविड-19 प्रभावितों की संख्या में हुआ इजाफा। बिहार में कोविड-19 प्रभावितों का आंकड़ा लगातार बढ़ता जा रहा है। बिहार स्वास्थ्य विभाग के द्वारा बीते दिन जारी किए गए दूसरे अपडेट तक 186 नए मरीजों की पुष्टि की गई है, जिसके बाद बिहार में प्रभावितों की कुल संख्या 6475 हो गई है। पाए गए मामलों के प्रभावित जिलों की बात करें तो Aurangabad में 7, Banka में 4, Bhagalpur में 5, Bhojpur में 1, Buxar में 4, Gaya में 1, Gopalganj में 12, Katihar में 14, Lakhisarai में 1, Madhepura में 1, Madhubani में 1, Munger में 2, Muzaffarpur में 11, Nalanda में 4, Nawada में 7, पश्चिम चंपारण में 7, Patna में 6, पूर्वी चंपारण में 3, Saharsa में 1, Samastipur में 16, Saran में 13, Sheikhpura में 3, Sheohar में 16, Sitamarhi में 24, Siwan में 12, Vaishali में 10 मामले सामने आए हैं। कोविड-19 से ठीक होने वालों की संख्या पहुंची 3975। बिहार में कोविड-19 के मामले जहां एक तरफ लगातार बढ़ते जा रहे हैं, वहीं दूसरी तरफ ठीक होने वाले लोगों की संख्या में भी लगातार इजाफा देखा गया है। बीते दिन शाम 4 बजे तक स्वास्थ्य विभाग की तरफ से जारी किए गए आंकड़ों के अनुसार बिहार में अब तक कोविड-19 से कुल मिलाकर 3975 मरीज ठीक हो चुके हैं। वहीं अब तक 1,23,629 सैंपल की जांच में 6,000 से ज्यादा मामले पॉजिटिव पाए गए हैं। वहीं स्वास्थ्य विभाग ने यह भी साफ कर दिया है कि बीते दिन तक बिहार में कोविड-19 की वजह से 36 लोगों की जान जा चुकी है। आज से बिहार में प्रवासियों के लिए बनाए गए क्वारंटाइन सेंटर को किया जाएगा बंद। बिहार में सभी क्वारंटाइन सेंटर को आज से बंद कर दिया जाएगा, जिसके लिए बिहार सरकार के आपदा प्रबंधन विभाग द्वारा जारी आदेश में 31 मई को ही यह साफ कर दिया गया था, जिसके परिणाम स्वरूप आज से 534 प्रखंडों के 15,000 से अधिक क्वारंटाइन कैंप को बंद किया जा रहा है, जिसके परिणाम स्वरूप अब श्रमिक स्पेशल ट्रेन को छोड़कर बाकी ट्रेनों से आने वालों को कैंपों में नहीं रखा जाएगा। आपको बता दें, इतने दिनों से क्वारंटाइन अवधि में सरकार ने अपनी तरफ से 15 लाख से लोगों को खाने पीने के साथ रहने की सुविधा भी मुहैया करवाई थी। बॉलीवुड इंडस्ट्री ने खो दिया एक और सितारा। बिहार निवासी सुशांत सिंह राजपूत ने बीते दिन अपनी जान ले ली, जिसके बाद बॉलीवुड इंडस्ट्री का एक और सितारा दुनिया को अलविदा कह चुका है। आपको बता दें, सुशांत सिंह राजपूत विधायक नीरज कुमार बबलू के बड़े भाई थे, साथ ही पूर्णिया के गांव बरहरा कोठी के मलडीहा के रहने वाले थे। सिर्फ यही नहीं, AIEEE exam में वह पूरे देश में 7वें स्थान पर भी आए थे, जिसके बाद उनका selection Indian School of Science में भी हुआ था। दिल्ली कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग में दाखिला लिया और इंजीनियरिंग ड्रॉप आउट करके उन्होंने फिल्मों में काम करने का फैसला लिया था। वहीं उनके जाने के बाद Patna स्थित उनके आवास पर लोगों की आवाजाही का सिलसिला शुरू हो गया था। ऑटो चालक के बेटे ने देश की सेवा का लिया संकल्प। बिहार के बेर गांव निवासी ऑटो चालक गणेश पाठक के पुत्र ने पंजाब रेजिमेंट में लेफ्टिनेंट बनकर पूरे इलाके का नाम रोशन किया है। खबरों की माने तो पुरुषोत्तम पाठक उर्फ बिट्टू ने इंडियन मिलिट्री एकेडमी देहरादून से ऑफिसर ट्रेनिंग पास कर पंजाब रेजिमेंट में लेफ्टिनेंट के पद पर योगदान कर अपने परिवार, गाँव एवं प्रखंड का नाम रोशन किया है। जिसके बाद पुरुषोत्तम ने अपनी सफलता का सारा श्रेय सच्ची लगन एवं माता पिता से मिले सहयोग को दिया है।
खादी मॉल के ब्रांड एम्बेसडर बनने के बाद पंकज त्रिपाठी ने साझा की अपनी प्रतिक्रिया। Gopalganj के रहने वाले और बिहार से निकले अभिनेता पंकज त्रिपाठी को बिहार के खादी मॉल का ब्रांड एम्बेसडर बना दिया गया है, जिसके बाद कलाकार पंकज त्रिपाठी ने इस पर अपनी खुशी जाहिर की है। अभिनेता पंकज त्रिपाठी ने कहा है कि हम गांधी जी के विचार से जुड़ना चाहते हैं, इसीलिए हम खादी के प्रचार का किसी तरह का शुल्क नहीं लेंगे। इतना ही नहीं, उन्होंने इस दौरान सभी युवाओं से खादी के कपड़े खरीदने और पहनने की भी अपील की है। बिहार के विभिन्न जिलों में दौरे पर निकलेंगे डीजीपी गुप्तेश्वर पांडे। डीजीपी गुप्तेश्वर पांडे एक बार फिर से बिहार में हो रहे अप्रिय वाक्यों के रोकथाम के लिए जल्द ही प्रदेश के दौरे पर निकलने वाले हैं, जिसकी शुरुआत वह सीमांचल इलाके से करने वाले हैं, जिसकी घोषणा उन्होंने खुद अपने सोशल मीडिया हैंडल के माध्यम से की है, जहां पर उन्होंने लिखा है कि इस बार भी अप्रिय वाक्य और प्रमुख एजेंडों को ध्यान में रखते हुए यह दौरा किया जा रहा है। हालांकि उनके इस दौरे की शुरुआत कब होगी, इस बात की कोई आधिकारिक सूचना जारी नहीं की गई है। कोविड-19 के माहौल के बीच बिहार के कई शहर हुए स्वच्छ। कोविड-19 ने भले ही आम नागरिकों की परेशानी बढ़ा रखी है, मगर इसकी वजह से पर्यावरण का ही ज्यादा फल फूल रहा है। बिहार की राजधानी Patna से आई खबर ने इस बात की पुष्टि की है। खबरों की माने तो राजधानी Patna समेत कई जिलों में प्रदूषण के मामले में एयर क्वालिटी इंडेक्स पहले से काफी बेहतर हुई है। जानकारी के मुताबिक Patna का एयर क्वालिटी इंडेक्स भी अब रेड जोन से निकलकर ग्रीन जोन में आ गया है। आमतौर पर Patna का एयर इंडेक्स 300 के पार रहता था, जो कि अब 60-70 के बीच पर आ गया है। सिर्फ यही नहीं बल्कि Gaya और हाजीपुर में भी एयर क्वालिटी में सुधार देखा गया है। प्रशांत किशोर ने तेजस्वी यादव के बाद मुख्यमंत्री नीतीश कुमार से पूछे सवाल। प्रशांत किशोर आए दिन मुख्यमंत्री नीतीश कुमार तो कभी राजद पार्टी पर सवाल उठाते देखे गए हैं। इसी क्रम में उन्होंने एक बार फिर से बीते दिन मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और उनकी सरकार को आड़े हाथों लेते हुए कहा है कि देश में सबसे कम टेस्टिंग 7 से 9% पॉजिटिव केस और 6000 से ज्यादा केस के बावजूद बिहार में कोविड-19 की चर्चा के बजाय चुनाव की चर्चा हो रही है। 3 महीने से कोविड-19 की वजह से मुख्यमंत्री नीतीश कुमार अपने आवास से बाहर नहीं निकले हैं और उन्हें ऐसा लगता है कि लोगों का घरों से बाहर निकल कर चुनाव में भाग लेना सुरक्षित है। बिहार में जल्द ही खोले जाएंगे 2 वेटनरी स्कूल। बिहार में पहला वेटनरी स्कूल खुलने वाला है। बिहार पशु विज्ञान विश्वविद्यालय में की गई पैरावेट स्कूल की स्थापना के लिए ड्राफ्ट तैयार कर दिया गया है, जिस पर पशु एवं मत्स्य संसाधन विभाग से भी सैद्धांतिक सहमति मिल चुकी है। खबरों की माने तो 2 जिले में 2 पैरावेट स्कूल खोलने पर सोच विचार किया जा रहा है, लेकिन शुरू में एक ही स्कूल खोला जाएगा। इसके साथ ही खोले जा रहे स्कूल में 3 वर्षीय कोर्स भी संचालित किए जा सकते हैं। इन कोर्स में प्रशिक्षित युवाओं का पशुपालन सहायक व वेटरनरी कंपाउंड की नौकरी भी दी जाएगी। आर्थिक समस्या का सामना कर रहे हैं वकीलों की अब मदद के लिए सामने आया बार काउंसिल। कोविड-19 के कारण बंद के माहौल के बीच अर्थव्यवस्था पूरी तरीके से सड़कों पर आ गई है, जिसकी वजह से कई लोगों को आर्थिक परेशानियों का सामना भी करना पड़ा है। इसी क्रम में आर्थिक समस्या का सामना कर रहे वकीलों के बीच बार काउंसिल ने 5 करोड़ रुपए का वितरण करने का ऐलान जारी किया है। बार काउंसिल ऑफ इंडिया के चेयरमैन मदन कुमार मिश्रा ने बिहार बार काउंसिल के सदस्यों से वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से बात करने के बाद यह राशि का वितरण तुरंत सुनिश्चित कराने का आदेश जारी कर दिया है।
Bihar में एक बार फिर उठा 15 साल बनाम 15 साल का मुद्दा। विधानसभा चुनाव को लेकर नेता सवाल जवाब का सिलसिला जारी रख रहे हैं। इसके तहत एक बार फिर से बिहार की राजनीतिक गलियारे में 15 साल बनाम 15 साल के किस्से सुनने में मिल रहे हैं। खबरों की माने तो बीते दिन तेजस्वी यादव ने एक बार फिर से ट्वीट में 8 सवाल पूछे हैं, जिसके तहत उन्होंने कितने लोगों को बिहार में नौकरी मिली, किस जिले में किस जाति को कितनी नौकरी मिली है, बिहार में कितने लोगों का पलायन हुआ, 15 साल के कार्यकाल में पहले से चालू कितनी चीनी, जूट और पेपर मिल के साथ साथ दूसरे कारखाने बंद हुए, कितने लाख रुपए शिक्षा और चिकित्सा के नाम पर दूसरे प्रदेश में गए हैं। इसके साथ ही बिहार के मानव संसाधन का कितना प्रतिशत बिहार में और दूसरे प्रदेशों में कार्यरत है, इन बातों का जवाब मांगा है। कोविड-19 के इस माहौल के बीच सोशल मीडिया पर शुरू हुई चुनावी तैयारी। कोविड-19 के इस माहौल के बीच इस साल बिहार में विधानसभा चुनाव होने हैं, जिसके लिए सोशल मीडिया पर जदयू ने चुनावी तैयारियां शुरू कर दी हैं। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जनता दल यूनाइटेड के राष्ट्रीय अध्यक्ष के रूप में फेसबुक लाइव पर भी आने वाले हैं, जिसकी तैयारियां जोर शोर से शुरू हो गई है। पार्टी के पदाधिकारी और सक्रिय कार्यकर्ताओं को इस बारे में संदेश भी भेज दिया गया है। पार्टी के लोगों के बीच होने वाले फेसबुक लाइव कार्यक्रम को आने वाले समय में विस्तार देने की योजना पर भी काम शुरू कर दिया गया है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने सुशांत सिंह राजपूत के अलविदा कहने पर जताया शोक। बीते दिन एक बार फिर से बॉलीवुड ने अपना एक और सितारा खो दिया है, जिसके बाद बिहार के रहने वाले सुशांत सिंह राजपूत के दुनिया को अलविदा कहने के बाद मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने अपनी शोक संवेदना व्यक्त की है, जिसके तहत मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कहा कि सुशांत सिंह राजपूत बिहार के रहने वाले थे और उन्होंने अपने अभिनय की बदौलत फिल्म जगत में बड़ी पहचान बनाई थी। वे दर्शकों के बीच अत्यंत लोकप्रिय थे। ईश्वर उन्हें शांति दे। वहीं तेजस्वी यादव ने भी उनके परिवार को हिम्मत के साथ काम लेने की बात कही है। महागठबंधन में एक बार फिर से फूट की बढ़ी आशंका। बिहार में जैसे जैसे चुनाव सामने आ रहे हैं, वैसे वैसे महागठबंधन में टूट की आशंका बढ़ गई है, जिसका संकेत हम प्रमुख जीतन राम मांझी ने दिया है। उनके अनुसार अगर महागठबंधन में समन्वय समिति बनाकर सभी दलों को अहमियत नहीं दी गई तो उसमें रहने का कोई मतलब नहीं बनता है। जिसके बाद राजनीतिक जानकारों की माने तो समन्वय समिति बनाने की मांग को लेकर महागठबंधन में एक बार फिर से टूट देखने को मिल सकती है। वहीं जीतन राम मांझी ने आगे यह भी कहा है कि महागठबंधन में सभी घटक दलों को अहमियत दी जानी चाहिए। 1 जुलाई से ट्रैफिक नियमों का पालन नहीं करने वालों पर सख्ती से आया जाएगा पेश। बिहार सरकार ने सड़क सुरक्षा नियमों को प्रभावी तरीके से और सख्ती से लागू करवाने के लिए अब 1 जुलाई से तैयारियां शुरू कर दी है, जिसके तहत अब नगर निगम स्तर पर चालान की प्रक्रिया शुरू की जा रही है, जिसके तहत सभी ट्रैफिक डीएसपी सब इंस्पेक्टर को हैंड हेल्ड डिवाइस दिया जाएगा, जिसकी मदद से नियमों का उल्लंघन करने वालों से ऑन the spot चालान काटा जाएगा, जिसकी जानकारी राज्य के परिवहन सचिव संजय अग्रवाल ने दी है। सुशांत सिंह राजपूत के घर पहुंचे पप्पू यादव। जन अधिकार पार्टी के अध्यक्ष पप्पू यादव बीते दिन सुशांत सिंह राजपूत के घर पहुंचे, जहां पर उन्होंने उनके पिता से ऐसे समय में हिम्मत के साथ काम लेने की अपील की है। साथ ही ईश्वर से परिवार वालों को हिम्मत देने की प्रार्थना भी की है। इसी बीच सुशांत सिंह राजपूत के घर के बाहर पुलिस बल की तैनाती भी कर दी गई है, क्योंकि घर पहुंचकर संवेदना व्यक्त करने वालों का तांता लगा हुआ था। इसके साथ ही पप्पू यादव ने सुशांत सिंह राजपूत के मामले में सीबीआई जाँच करवाने की मांग की है। उन्होंने कहा कि सुशांत बिहार की मिट्टी से जुड़े हुए थे, मैं उन्हें अच्छी तरह से जानता हूं, वे ऐसा नहीं कर सकते हैं। सुशील कुमार मोदी ने भाजपा के रहते आरक्षण के कहीं नहीं जाने का किया दावा। उप मुख्यमंत्री सुशील कुमार मोदी ने आरक्षण के मुद्दे पर बीते दिन अपनी प्रतिक्रिया दी है, जिसके तहत उन्होंने कहा है कि संविधान के खंड 3 के अंतर्गत आरक्षण अनुसूचित जाति, जनजाति व पिछड़े वर्गों का मौलिक अधिकार है। भाजपा के रहते कोई ताकत इस अधिकार से इन वर्गों को वंचित नहीं कर पाएगी। अटल बिहारी वाजपेयी की सरकार ने संविधान संशोधन कर प्रोन्नति में आरक्षण दिया तो नरेंद्र मोदी की सरकार ने दलितों के उत्थान के लिए महत्वपूर्ण कदम उठाए हैं। इसके साथ ही सुशील कुमार मोदी ने देश की संवैधानिक संस्थाओं से भी अपील की है कि वे आरक्षण से जुड़े अत्यंत संवेदनशील मुद्दों पर सावधानी बरतें, क्योंकि यह लाखों करोड़ों लोगों की भावनाएं व्यक्त करती है। तेजस्वी यादव निकले अपने विधानसभा क्षेत्र के राघोपुर में जनसंपर्क की यात्रा करने। जहां एक तरफ कोविड-19 के मामले लगातार बढ़ते जा रहे हैं, इसी बीच बिहार में राजनीतिक गतिविधियां भी तेज हो गई है। इसी क्रम में बीते दिन राष्ट्रीय जनता दल नेता तेजस्वी यादव अपने विधानसभा क्षेत्र पहुंचे थे, जहां पर उन्होंने वहां पहुंचकर कार्यक्रम का उद्घाटन किया। साथ ही उन्होंने जनसंपर्क भी किया, जहां पर सैकड़ों की तादाद में राजद कार्यकर्ता मौजूद दिखे। मुख्यमंत्री ने संभावित बाढ़ को देखते हुए आपदा राहत केंद्रों की संख्या बढ़ाने का दिया निर्देश। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने बीते दिन बिहार में संभावित बाढ़ को देखते हुए तैयारियों का जायजा लिया है, जिसके तहत उन्होंने Patna में आयोजित समीक्षा बैठक में अधिकारियों को बाढ़ की तैयारी पहले से ही रखने का निर्देश दिया है। साथ ही पहले से ही की गई तैयारियों के बारे में भी जानकारी ली है। इसके साथ ही उन्होंने संभावित बाढ़ को देखते हुए आपदा राहत केंद्रों की संख्या बढ़ाने की भी बात कही है। वहीं मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने पशुओं के लिए गौशाला बनवाने का भी निर्देश जारी किया है। Bihar first Bihari first rally की टी शर्ट का हुआ वितरण। लोजपा प्रमुख चिराग पासवान कोविड-19 के इस माहौल के बीच विधानसभा चुनाव की तैयारियों को ध्यान में रखते हुए Bihar first Bihari first rally की तैयारियां शुरू कर दी है, जिसके बाद पार्टी ने अपने लाखों कार्यकर्ताओं को बिहार फर्स्ट बिहारी फर्स्ट का टी शर्ट बांट दिया है। इतना ही नहीं, चिराग पासवान बूथ कमेटियों के साथ लगातार बैठक कर कार्यकर्ताओं को चुनावी मंत्र बांट रहे हैं। वहीं चिराग पासवान ने कहा है कि हमारा अब सिर्फ एक ही लक्ष्य है, बिहार को नंबर 1 राज्य बनाना। एटीएम से कैश निकालने के नियमों में हुआ बदलाव। एटीएम से कैश निकालने के नियमों में बदलाव किया गया है। इसके साथ ही सेविंग्स अकाउंट में न्यूनतम बैलेंस मेंटेन करने में भी राहत दी गई है। कोविड-19 के बढ़ते प्रभाव के कारण बंद के दौरान वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने अप्रैल, मई और जून महीने में ट्रांजैक्शन के दौरान कई चार्ज नहीं लिए जाने का ऐलान जारी किया था। हालांकि छूट की समय सीमा खत्म हो गई है, मगर वित्त मंत्रालय या बैंक की तरफ से इसे आगे जारी रखने के बारे में कोई जानकारी साझा नहीं की जा रही है, जिसके बाद यह माना जा रहा है कि अब से किसी अन्य बैंक से ट्रांजैक्शन करने पर पहले के समान चार्ज लिए जा सकते हैं। गौतम गंभीर ने टीम इंडिया की सबसे बड़ी कमी का किया खुलासा। भारतीय टीम के पूर्व बल्लेबाज गौतम गंभीर ने टीम इंडिया की सबसे बड़ी कमी का खुलासा किया है, जिसके तहत उन्होंने कहा है कि टीम इंडिया के क्रिकेटर्स में मानसिक मजबूती की कमी है, जिसकी वजह से भारतीय टीम मुश्किल घड़ियों में बिखर जाती है। जब टीम दबाव में होती है तो खिलाड़ियों को यह समझ नहीं आता इस माहौल से बाहर कैसे निकला जाए, जिसका प्रमाण है भारत की 2015 और 2019 वर्ल्ड कप का सेमीफाइनल। वर्ल्ड कप में तो जीत रही थी, पर जैसे ही सेमीफाइनल के दौरान दबाव में आई तो पूरी तरह से बाहर हो गई।
एंड्रॉयड फोन से डिलीट हुए फोटो अब आ जाएगी वापस। सभी एंड्रॉयड यूजर के लिए राहत भरी खबर सामने आई है, जिसके तहत एंड्रॉयड फोन में रिसाइकल बिन का ऑप्शन दिया गया है, मगर सभी फोन के साथ ऐसा नहीं है। हालांकि अब गूगल एंड्रॉयड 11 के साथ रिसाइकल बिन का फीचर सभी फोन में देने का फैसला कर रहा है। इसके परिणाम स्वरूप अब एंड्रॉयड 11 अपडेट के साथ फोटो या वीडियो डिलीट होने के बाद वापस लाने का विकल्प भी मौजूद रहेगा। हालांकि इसका फायदा उन्हीं फोन को मिलेगा जिन्हें यह लेटेस्ट अपडेट मिलने जा रहा है। कोविड-19 के आकलन में कुछ और लक्षण को किया गया चिन्हित। जब से कोविड-19 की हवा चली है तब से नए नए लक्षण कोविड-19 के सामने आ रहे हैं, जिसके तहत हाल ही में हुए शोध में इस बात का दावा किया गया है कि अगर किसी व्यक्ति में सूंघने की क्षमता में कमी आई है और स्वाद में कमी के लक्षण देखे जा रहे हैं तो वह कोविड-19 से प्रभावित हो सकते हैं, क्योंकि संक्रमित लोगों की जांच में यह पाया गया है कि सूंघने की क्षमता और साथ ही साथ स्वाद में भी उन्हें पता नहीं चलता है। हालांकि शुरुआती समय में कोविड-19 से संक्रमित व्यक्तियों की जाँच में जो संकेत मिले थे उसमें बुखार, खांसी, थकान, सांस लेने में तकलीफ, गले में खराश जैसे लक्षण शामिल थे। कल हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप में से बहुत सारे यूजर ने हमें कमेंट करके दिया था, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप में से जिन यूजर का कमेंट हमें अच्छा लगा है उनके नाम है पीयूष, इरफान अंसारी, रामजी प्रसाद, दिव्यांशु कुमार, काजल कुमारी ऑफिशियल, बबीता यादव, पिंटू कुमार, सुधीर कुमार, चंदन कुमार, लवली कुमारी, जाकिर हुसैन, ममता कुलकर्णी। इसके अलावा हमारी टीम को और भी लोगों के जवाब अच्छे लगे हैं, मगर समय के अभाव के कारण हम उनका नाम नहीं ले पाए हैं। लेकिन आप हमारे सवालों का जवाब देते रहे, हम कल आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है। बीते दिन बिहार के सुशांत सिंह राजपूत का अचानक से इस तरीके से दुनिया से चले जाना बॉलीवुड इंडस्ट्री के लिए कितना बड़ा झटका है? अपने जवाब हमें कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। अगर आप ये वीडियो हमारा यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। और अगर आप ये वीडियो हमारा फेसबुक पर देख रहे हैं तो इस वीडियो को लाइक करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। धन्यवाद।